हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल The Investoshala पे। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो का टाइटल आपने देख लिया होगा, पंद्रह ईयर का Breakout stock. तो आज हम बात करेंगे पंद्रह ईयर का Breakout stock और उसके चार्ट के बारे में थोड़ा समझेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर और हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं अब चार्ट पे। तो आपके सामने आ रहा है पंद्रह ईयर Breakout stock. तो फ्रेंड्स, ये स्टॉक है balrampurchinimills. अगर आप ध्यान से देखो तो इधर आओ, यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो ये वाला लेवल, ये लेवल आपको दिख रहा है, ये वाला लेवल, ये है तीन अप्रैल 2006 का हाई। और अब हम कहाँ पर हैं? अब हम हैं यहाँ पर, अब हम हैं यहाँ पे। ये देखो, ये जो ब्लैक लाइन है, ये वाली ब्लैक लाइन, इसको ब्रेकआउट कर दिया है इसने मंथली पे। अब बाकी है क्लोजिंग। तो ये हाई था हमारा 2006 का, अप्रैल 2006 का, दो सौ दो पॉइंट साठ रुपये का, दो सौ दो, दो सौ दो रुपये साठ पैसे का। अब जो हमारा इसका हाई है 224.80। अब यहाँ पे क्या चीज़ हो सकती है, अब यहाँ पे ये इस ब्रेकआउट को रिटेस्ट करने आ सकता है या फिर ऊपर जा जा सकता है यहीं से डायरेक्ट। इसके लिए हम वॉल्यूम चेक कर लेते हैं इस स्टॉक के अंदर वॉल्यूम कैसी है। तो इस स्टॉक के अंदर अगर वॉल्यूम देखा जाए तो वॉल्यूम मंथली पे आई नहीं है, जैसे यहाँ नहीं आई थी, यहाँ से ये चला था। लेकिन ये ब्रेकआउट हम डेली पे चेक करते हैं और वीकली पे चेक करते हैं कि वॉल्यूम कैसी है। ये डेली पे है, अगर आप देख रहे हो, एक ही यहाँ पे बिग रेड कैंडल है जो है 224.80, 224.80, दो सौ चौबीस पॉइंट ऑलमोस्ट दो सौ पच्चीस मान लो, 225 से ये स्टॉक रिवर्स हुआ, रिटेस्ट हुआ, फिर अप जा रहा है ये। लेकिन आज भी इसने दो सौ चौबीस पॉइंट नब्बे पैसा मार के वापस नीचे आ गया। जब ये 225 का लेवल कटेगा, जब ये 225 का लेवल कटेगा तब यहाँ पे इसकी बाइंग आएगी। अब हम इसका वीकली चार्ट देखेंगे। वीकली चार्ट पे क्या है, वीकली चार्ट पे हमारे को एक वॉल्यूम दिख रही है यहाँ पे, जो ऑलमोस्ट 32 मिलियंस की वॉल्यूम है, यानी कि 3 करोड़ 30 लाख शेयर के आसपास। तो ये काफ़ी ह्यूज वॉल्यूम है। और याद रखना, वीकली चार्ट हमेशा 4 से 6 महीने के लिए देखा जाएगा, 4 से 6 महीने के लिए देखा जाएगा वीकली चार्ट। और यहाँ पे अगर आपको दिख रहा हो तो एक डब्लू पैटर्न और बन रहा है, डब्लू पैटर्न दिख रहा हो तो ध्यान से। तो ये 15 साल का ब्रेकआउट है, 2006 से आप लगा लो, इक्कीस चल रही है, अप्रैल आने को है, तो 15 साल का ब्रेकआउट है। तो अगर जो भी इसके अंदर अपनी पोजीशन बनाना चाहते हैं, मतलब 4 से 6 महीने के लिए, वो पोजीशन बना सकते हैं अपनी। जब ये स्टॉक अगर थोड़ा नीचे आता है, स्टॉक थोड़ा नीचे आता है तो 192 का एसएल रहेगा, 192 याद रखना, 192 का एसएल रहेगा। और आप इसको अभी भी बाय कर सकते हो। पोजिशनल के लिए बता रहा हूँ, इन्वेस्टर्स के लिए, क्योंकि इसने जो ब्रेकआउट दिया है वो छोटा मोटा ब्रेकआउट नहीं दिया है, और प्लस में वीकली वॉल्यूम्स के साथ ये अब क्या है, अब इस ये वाली जो कैंडल है, ये वाली कैंडल अगर इसका हाई कटता है, ये वीकली कैंडल है फुल वॉल्यूम वाली, इसका हाई कटेगा, हाई कटते ही ये स्टॉक रुकेगा। बाकी जो शॉर्ट टर्म पोजिशनल है seven to ten days, fifteen days, one month के लिए, वो 225 के ऊपर इसको बाय करेंगे। और जो 4 से 6 महीने के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं इसके अंदर, तो वो 192 के एसएल के साथ बाय करेंगे। ओके फ्रेंड्स, बाकी अब हमको इसमें नज़र रखनी है क्योंकि ये टारगेट काफ़ी अच्छे दे सकता है। ये टारगेट ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपको ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ये टारगेट आपको दे सकता है दो सौ अस्सी, तीन सौ, तीन सौ बीस रुपये तक ये आपको टारगेट दे सकता है। दो सौ अस्सी, तीन सौ बीस रुपये तक आपको टारगेट से दे सकता है। माइंड it, जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं अपना, ज़्यादा क्वांटिटी नहीं, सौ डेढ़ सौ क्वांटिटी आप इन्वेस्ट कर सकते हो। ऐसा नहीं कि अमर सर ने कहा था कि उठा ली हज़ार क्वांटिटी। पहले हमको ये ब्रेकआउट का रिटेस्ट देखना पड़ेगा, क्या ये लेवल रिटेस्ट कर पाता है ये। लेकिन अगर 225 के ऊपर अगर ये निकला, 225 के ऊपर जो ये कैंडल है डेली पे, 225 के ऊपर अगर ये जाता है तो ये एक मोमेंटम बाय बनेगी।
ओके फ्रेंड्स, समझ में आ गया? क्योंकि ये जो रेड कैंडल है आप देख रहे हो, ये वाली रेड कैंडल, ये रेड कैंडल है, इसका हाई 225 अगर वो कटता है तो ये मान लेना कि सेलिंग जो है वो या तो रिटेलर्स की आई है इतनी बड़ी वॉल्यूम में सेलिंग, क्योंकि अगर ऑपरेटर की अगर सेलिंग आती तो ये स्टॉक सीधा नीचे जाता। यहाँ पे क्या हुआ, जो रिटेलर्स इतने सालों से फंसे हुए थे इसके अंदर, इतने सालों से फंसे हुए थे, उन्होंने अपनी पोजीशन मेरे अकॉर्डिंग एग्जिट कर दी है। तो फ्रेंड्स ध्यान रखना इस स्टॉक का। ओके फ्रेंड्स, thank you. अगर वीडियो अच्छा लगा तो like, please like, share and subscribe.